हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, राजस्थान की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो पाकिस्तान के साथ में लगती है। तो इससे संबंधित परीक्षाओं में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि इस रेखा का नाम क्या है, जैसे कि इसका रेड क्लिफ लाइन नाम है, इस सीमा पर राजस्थान के कौन-कौन से ज़िले हैं, इसकी कुल कितनी लंबाई है और उन ज़िलों को आरोही क्रम, अवरोही क्रम, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो से आपको सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और किसी भी एग्ज़ाम में, राजस्थान की किसी भी एग्ज़ाम में किसी भी तरह का क्वेश्चन आएगा तो आप इजीली कर पाएंगे। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय सीमा। भारत और पाकिस्तान के मध्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा को रेड क्लिफ रेखा के नाम से जाना जाता है, ये आप सभी को पता है, क्योंकि इसका निर्माण जो है उस समय के यानी कि तात्कालिक सीमा आयोग के अध्यक्ष सर सिरिल रेडक्लिफ द्वारा 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कलम द्वारा किया गया। अब यहाँ पे ये कलम द्वारा क्यों लिखा गया है, क्योंकि उन्होंने कलम से जितने भी पुलिस स्टेशन थे उन सभी को मैच करके और इस रेड क्लिफ रेखा का निर्माण कर दिया। तो ये विश्व की एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय सीमा है जिसका निर्माण कलम से किया गया। ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा रात में भी दिखाई देती है और इसकी कुल लंबाई 1070 किलोमीटर है। ये आपको याद रखना है। आगे देखते हैं, यहाँ पे आपको राजस्थान का मैप दिख रहा होगा और उसमें ये जो लाइन है रेड वाली, ये है रेड क्लिफ रेखा। अब यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं वो हम जानकारी डिस्कस करते हैं। सबसे पहले इस सीमा की जो शुरुआत है वो राजस्थान के हिंदू मलकोट जो कि गंगानगर में है वहाँ से शुरू होती है और बाड़मेर की बलगांव, शाहगढ़ या फिर बाखासर, ये तीनों नाम आ सकते हैं, ये याद रखने हैं, यहाँ पे ख़त्म हो जाती हैं। तो उसकी कुल लंबाई कितनी हो जाएगी, 1070 किलोमीटर। और इस सीमा पर चार ज़िले कौन-कौन से हैं, गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। जैसा कि आपको ये मैप है, यहाँ पे ये आपका गंगानगर हो जाएगा, ये बीकानेर हो जाएगा, ये आपका गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और ये आपका बाड़मेर हो गया। ठीक है, ये चारों ज़िले। अब ये चारों ज़िले आपको सीक्वेंस से याद रखने हैं। सबसे पहले गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और उसके बाद में बाड़मेर। अब हम बात करते हैं कि किस ज़िले से कितनी लंबाई लगती है। तो गंगानगर से 210 किलोमीटर, बीकानेर से एक सौ अड़सठ, जैसलमेर से चार सौ चौरासी और फिर हम बात करते हैं बाड़मेर से 228। तो सबसे कम किससे लगती हैं, तो बीकानेर से लगती हैं। सबसे अधिक किससे लगती हैं, जैसलमेर से। तो आपको ये भी पूछ सकते हैं कि जो सीमा कितनी लगती है उसका आरोही क्रम और अवरोही क्रम, या फिर पूछ सकते हैं कि उत्तर से दक्षिण का क्रम भी पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होगी, ऐसे ही आपको याद रखना है।
देखिए यहाँ पे आपको एग्जाम में किस तरीके से पूछ सकते हैं वो मैंने यहाँ पे लिख दिया है। जैसे अंतर्राष्ट्रीय सीमा का प्रारंभ कहाँ से होता है तो आपको याद रखना है हिंदू मलकोट गंगानगर। इसका समाप्ति स्थल बलगांव बाड़मेर। कुल लंबाई तो ये आप सभी को याद हो गई है 1070 किलोमीटर। सीमा पर स्थित कुल जिले, तो कुल जिले कितने हैं? चार है। इन जिलों का सही क्रम, सही क्रम दो तरीके से पूछ सकते हैं, उत्तर से दक्षिण। उत्तर से दक्षिण हो जाएगा गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर। और दक्षिण से पूछे तो बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर और गंगानगर। उसके बाद में आरोही क्रम या फिर अवरोही क्रम। आरोही क्रम का मतलब होता है बढ़ता क्रम। तो आरोही क्रम क्या हो जाएगा? आरोही क्रम, यदि मैं आरोही क्रम की बात करूं तो ये हो जाएगा आपके सबसे पहले कम सीमा किसकी लगती है? बीकानेर की, तो ये आपका बीकानेर हो जाएगा। उसके बाद में गंगानगर 210 किलोमीटर, तो ये गंगानगर, और उसके बाद में आपका आ जाएगा बाड़मेर, और सबसे लास्ट में आएगा जैसलमेर, क्योंकि जैसलमेर की सीमा सबसे अधिक लगती है। और यदि आपको अवरोही पूछे तो पहले जैसलमेर, फिर बाड़मेर, गंगानगर, बीकानेर। अब यहाँ से एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, सीमा के निकटतम मुख्यालय यानी कि निकटतम जिला मुख्यालय। तो कौन सा जिला सबसे नज़दीक है और कौन सा दूर है? जैसा कि आपको यहाँ पे डायग्राम में दिख रहा होगा, ये देखिए गंगानगर मैंने सबसे नज़दीक बनाया है, क्योंकि गंगानगर जिला जो है मुख्यालय वो सबसे नज़दीक है, और उसके बाद में जैसलमेर और फिर बाड़मेर, और सबसे दूर है बीकानेर। तो ये आपको याद रखना है। सीमा के निकटतम जिला मुख्यालय की यदि हम बात करें तो सबसे पहले आपका गंगानगर, फिर जैसलमेर, उसके बाद में आ जाएगा बाड़मेर, और उसके बाद में बीकानेर। तो सबसे लास्ट में यानी कि सबसे दूर स्थित जिला मुख्यालय पूछे तो बीकानेर, और सबसे नज़दीक पूछे तो गंगानगर। आगे देखते हैं, ये तो हमने बात कर ली राजस्थान के संदर्भ में। अब हम बात करते हैं कि राजस्थान की सीमा जो है पाकिस्तान से लगती है, तो पाकिस्तान के कौन-कौन से ज़िले जो है वो लगते हैं। एग्जाम में यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है क्योंकि वो तो सभी को याद होते हैं, यहाँ याद करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो पाकिस्तान के कुल जो नौ ज़िले हैं वो सीमा लगाते हैं, और यहाँ पे दो प्रांत हैं, कौन-कौन से? एक तो आपका हो गया पंजाब प्रांत और दूसरा सिंध प्रांत। पंजाब प्रांत के तीन ज़िले और सिंध प्रांत के छः ज़िले सीमा लगाते हैं। अब कौन सा ज़िला किस ज़िले से लगाता है, यानी कि कौन सा ज़िला पाकिस्तान का राजस्थान के कौन से ज़िले से सीमा लगाता है, ये आपको पता होना चाहिए। ये सीक्वेंस आपको याद होनी चाहिए। ऊपर आपका पंजाब प्रांत हो गए हो जाएगा, तो पंजाब प्रांत में सबसे पहले बहावलपुर, सॉरी बहावलनगर, बहावलपुर और रहीम, रहीम यार खान, ये तीनों।
पहले ये गंगानगर और बीकानेर दोनों के साथ में सीमा साझा करता है और बहावलपुर बीकानेर और जैसलमेर के साथ में, फिर आपका जैसलमेर शुरू हो जाएगा तो रहीम यार खां जैसलमेर के साथ में सीमा लगाता है। फिर सिंध प्रांत के जिले घोटकी, सुक्कुर, खैरपुर, संगर, उमरकोट और लास्ट में आ जाएगा आपके थार पारकर। तो घोटकी, सुक्कुर और खैरपुर ये तीनों जो है वो जैसलमेर के साथ में सीमा लगाते हैं सिंध प्रांत के। और यदि आपको ये पूछे कि सिर्फ जैसलमेर के साथ में सीमा लगाने वाले कुल जिले, तो वो हो जाएगा आपके चार जिले हो जाएंगे, एक आपका पंजाब प्रांत का और तीन आपके सिंध प्रांत के। फिर संगर जैसलमेर बाड़मेर दोनों से लगाता है और सिर्फ बाड़मेर से दो जिले सीमा लगाते हैं, उमरकोट और थारपारकर। ऐसे आपको याद रखने हैं। तो यहाँ पे आपको क्या पूछ सकते हैं कि राजस्थान की दो जिलों के साथ में सीमा बनाने वाले, तो दो जिलों के साथ में एक तो आपका बहावल नगर आ जाएगा, एक बहावलपुर हो जाएगा और एक आपका संगर हो जाएगा। और सिर्फ जैसलमेर के साथ में पूछे तो भी चार हो जाएंगे, रहीम यार खां, घोटकी, सुक्कुर, खैरपुर, और केवल बाड़मेर के साथ में उमरकोट और थारपारकर। ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए मैं आपको थोड़ा डिटेल में बता रहा हूँ। अब हम बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा कौन सा जो पाकिस्तान का ज़िला है वो सीमा लगाता है। तो सबसे न्यूनतम सीमा वो लगाता है आपका उमरकोट और सबसे अधिक लगाता है बहावल नगर। तो बहावल नगर जो है ये सर्वाधिक सीमा लगाता है। तो ये आपका आरोही क्रम हो जाएगा उमरकोट, सुक्कुर, संगर, खैरपुर, रहीम यार खां, घोटकी, घोटकी मैंने दो बार लिख दिया, थारपारकर, बहावलपुर और बहावल नगर। एक चीज़ यहाँ पे मैं और बता देता हूँ, ये जो आपका बहावल नगर है ये गंगानगर के साथ में सर्वाधिक सीमा लगाता है और बहावलपुर बीकानेर के साथ में, थारपारकर बाड़मेर के साथ में और घोटकी जैसलमेर के साथ में सर्वाधिक सीमा लगाते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, तो वो भी मैं आपको क्वेश्चन बता देता हूँ। एग्जाम में, प्रीवियस एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। यदि दोस्तों आपने वीडियो सही से देखा है तो क्वेश्चन ईजिली कर पाएंगे। राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई कितनी है, तो एक हज़ार सत्तर किलोमीटर। तो ये आपका आंसर एक करेक्ट हो जाएगा। राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित जिलों का उत्तर से दक्षिण सही क्रम है। तो मैंने अभी आपको बताया था उत्तर से दक्षिण पूछे तो सबसे पहले गंगानगर आ जाएगा, तो गंगानगर इसमें है और इसमें है, फिर बीकानेर आएगा तो ये गलत हो जाएगा। तीन नंबर आंसर गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। बहुत ही आपको ईजी लग रहा होगा। निम्न में से कौन सा जिला मुख्यालय राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा से भौगोलिक रूप से सबसे दूर स्थित है? तो सबसे दूर स्थित है तो फिर आपका बीकानेर हो जाएगा और सबसे नज़दीक पूछता तो गंगानगर हो जाता।
रेडक्लिफ रेखा का राजस्थान में विस्तार है। तो रेडक्लिफ रेखा का मैंने आपको बताया था राजस्थान में विस्तार हिंदूमल कोट गंगानगर से बाड़मेर के बाखासर तक है। तो यहाँ पे हमारा आंसर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, आप देखते ही आंसर कर देंगे। ये सभी क्वेश्चन जो है प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं। राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर चार जिले जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर और गंगानगर स्थित है। इनमें से सर्वाधिक लंबी सीमा, सर्वाधिक लंबी सीमा की बात करें तो जैसलमेर आपका हो जाएगा, क्योंकि कितनी सीमा लगाता है चार सौ चौंसठ किलोमीटर। और यदि हम बात करें न्यूनतम की तो वो बीकानेर हो जाएगा। निम्न में से राजस्थान की किस जिले की अंतर्राष्ट्रीय सीमा सबसे छोटी है? तो अभी मैंने आपको बताया था, आंसर हो जाएगा बीकानेर। कितनी है? बीकानेर की एक सौ अड़सठ किलोमीटर है। कितनी? एक सौ अड़सठ किलोमीटर। राजस्थान के जिस जिले की सीमा अंतर्राज्यीय व अंतर्राष्ट्रीय दोनों हैं वह है जैसलमेर, गंगानगर, बीकानेर, झालावाड़। देखिए जो जिला शुरू में होगा और जो अंत में होगा वो अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों लगाएगा। तो सबसे पहले आता है गंगानगर। तो गंगानगर जिला जो है वो अंतर्राज्यीय सीमा किससे लगाता है? आपके लगाता है पंजाब से। और अंतिम जिला जो है वो आता है बाड़मेर। तो बाड़मेर अंतर्राष्ट्रीय भी लगाता है और अंतर्राज्यीय आपकी गुजरात से लगाता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो दो ज़िले जो है वो आपके हो जाएंगे, एक तो गंगानगर और दूसरा आपका हो जाएगा बाड़मेर। निम्न में से राजस्थान का कौन सा शहर पाकिस्तान की सीमा के निकट है? तो ये आपका आंसर हो जाएगा गंगानगर। तो फ्रेंड्स ये था वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.